लॉकडाउन के कारण जरूरतमंदों को राहत पहुंचाने के लिए डी पी एस नैनी की कक्षा बारहवीं की छात्रा सौम्या यादव ने कई वर्ष से गुल्लक में जमा पैसों को अपने पिता राकेश यादव व माता गीता यादव के सामने तोड़कर मदर टेरेसा फाउंडेशन को सौंप दिया। सौम्या ने कई वर्षों से थोड़ा थोड़ा कर धन जमा किया था, जिसे वह अपने माता-पिता की पच्चीसवीं वर्षगांठ पर उन्हें कुछ खास गिफ्ट देना चाहती थी। लेकिन जब लॉकडाउन और लोगों की परेशानी की खबरें उन्होंने अखबारों और चैनल्स पर देखी तो उनके मन में ज़रूरतमंदों की मदद करने का ख्याल आया। सौम्या ने अपने माता-पिता से इस संबंध में अपनी इच्छा जताई तो माँ-बाप ने अपनी बेटी के सेवा भाव को गले लगाकर सहर्ष स्वीकार किया। कहा, इससे बढ़कर कुछ नहीं जो जरूरतमंदों के काम आए। परिजनों के सामने सौम्या ने गुल्लक तोड़ा तो उसमें तीन हजार तीन सौ रुपये निकले। बेटी के सेवा भाव पर समाजवादी पार्टी अधिवक्ता सभा के नगर महासचिव और मदर टेरेसा फाउंडेशन अधिवक्ता विंग के चेयरमैन राकेश यादव, माता गीता यादव ने गले लगाकर बेटी को आशीर्वाद दिया तो छात्रा सौम्या यादव की बड़ी बहन नेहा यादव और प्राची यादव ने अपनी छोटी बहन की बेहतरीन सोच पर गर्व महसूस करते हुए खुद भी जरूरतमंदों के लिए कुछ करने की बात कही।
मेरा नाम सौम्या यादव है और मैंने ये पैसे तब से इकट्ठे शुरू करने शुरू किया था जब से मेरा नया गुल्लक आया था एंड मैंने अपने लिए उसको इकट्ठा करना शुरू किया था ताकि मैं अपने लिए कोई चीज़ें अलग से खरीद सकूं या कहीं खुद के लिए इन्वेस्ट कर सकूं। लेकिन अब जैसा कि हमें पता है कि लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, सो मैं इसे ऐसे लोगों के लिए डोनेट करना चाहती हूँ जिनके पास बेसिक एमिनिटीज़ नहीं पहुँच पा रही है एंड जो डेली वेज अर्नर्स हैं या फिर हम मदर टेरेसा फाउंडेशन को ही ये डोनेट कर रहे हैं ताकि वहाँ से लोगों तक इजीली पहुँच सके।